छत्तीसगढ़ के गौरेला-पेंड्रा-मरवाही जिले में एंटी करप्शन ब्यूरो ने बड़ी कार्रवाई करते हुए मनरेगा के लोकपाल को पच्चीस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया है। गौरेला जनपद पंचायत के कार्यक्रम अधिकारी की शिकायत पर यह कार्रवाई की गई। लोकपाल मनरेगा वेद प्रकाश पांडे को गिरफ्तार कर ACB की टीम गौरेला जनपद के सभागार लाई। गौरेला जनपद पंचायत के कार्यक्रम अधिकारी रोशन सराफ ने शिकायत दर्ज कराई थी कि उनके एक भ्रष्टाचार के मामले में मनरेगा लोकपाल वेद प्रकाश पांडे के द्वारा रिश्वत मांगी जा रही है, जिसकी शिकायत के बाद ACB की टीम ने जिला पंचायत के लोकपाल मनरेगा के कार्यालय में दबिश दी और अधिकारी को गिरफ्तार कर लिया। बता दें कि ACB की 10 सदस्यीय टीम बिलासपुर से आज Gaurela-Pendra-Marwahi जिले पहुंची थी। वहीं आज 12 सितंबर को रायगढ़ जिले के शिक्षा विभाग के एक रिश्वतखोर बाबू को भी पच्चीस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया है। दरअसल 17 अगस्त को मिडिल स्कूल खरसिया जिला रायगढ़ में पदस्थ शिक्षक उमेन सिंह चौहान ने शिक्षा विभाग के बाबू ओम प्रकाश नवरत्न पर रिश्वत मांगने का आरोप लगाया। बिलासपुर ACB को उसने बताया कि उसकी पत्नी के इलाज से संबंधित मेडिकल बिल पास कराने के एवज में ओम प्रकाश पच्चीस हजार रुपए रिश्वत की मांग कर रहा है। इस पर ACB ने पच्चीस हजार रुपए आरोपी को देने के लिए प्रार्थी उमेन सिंह चौहान को दिए। रिश्वत की रकम जैसे ही ओम प्रकाश ने उमेन सिंह चौहान से ली, वैसे ही ACB की टीम ने उसे पकड़ लिया। गौरतलब है कि पिछले कुछ समय से ACB के द्वारा भ्रष्ट अधिकारियों कर्मचारियों पर लगातार कार्रवाई की जा रही है। Bureau report, NPG news.